परिचय चात्रो अब हम उस वस्तु के बारे में जानेंगे जिसके द्वारा पदार्थ की उत्पत्ती हुई है क्या तुम में से कोई मुझे उस वस्तु विशेश का नाम बता सकता है? हाँ, राहुल तुम सर, परमानू बिल्कुल सही परमानू वो सबसे छोटी वस्तु है, जिससे पदार्थ बना है तो आओ, इस पार्ट में हम परमानू के बारे में विस्तार से चर्चा करते हैं उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे परमानू के विभिन माडलों का वर्ण करना टॉम्सन के परमानू माडल को स्मरण करना रदर फोर्ट के परमानू माडल वह उसकी कमियों की चर्चा करना बोर के परमानू माडल की व्याख्या करना इलेक्ट्रानों के विभिन कक्षों में प्राकीर्णन को स्मरण करना पर्मानू संखिया, द्रवेमान संखिया, समस्थानिक एवं संभारिक में अंतर करना पर्मानू शब्द पर्मानू युनानी शब्द एटम से बना है, जिसका आर्थ होता है अविभाच्चे युनानियों ने यह निशकर्ष निकाला था कि पदार्थ को देखे ना जा सकने वाले अधिसुक्ष्म कड़ों में तोड़ा जा सकता है इन कड़ों को वे पर्मानू कहते थे, पर्मानू तीन प्रकार के कड़ों का संयूजन होते हैं प्रोटोन, निट्रोन एवं इलेक्टोन अधिकांश परमानू द्रविमान के लिए प्रोटोन तथा निट्रोन उत्तरदाई होते हैं प्रोटोन तथा निट्रोन दोनों ही नाभिक में तौरित होते हैं प्रोटोनों का आवेश धनात्मक होता है। नियोट्रोनों का कोई आवेश नहीं होता। वे उदासीन होते हैं। एलेक्ट्रोन नाभिक के इर्द गिर्द के कक्षों में त्वरित होते हैं। उनका आवेश रनात्मक होता है। परमाणू संक्या का निर्धारन प्रोटोनों क संख्या के आधार पर होता है, अर्थाद H बराबर एक. समस्थानिक निट्रॉन की अलग-अलग संख्या में भी यही तत्व पाए जाते हैं, इनसे एक तत्व बंदा है, जिसे समस्थानिक कहते हैं. समस्थानिक के रासाइनिक गुण वही होते हैं, यद जबी कुछ समस्थानिकों के भौतिक गुण भिन्न हो सकते हैं. कुछ समस्थानिक रेडियो धर्मी होते हैं, अर्थात वे अधिक स्थिर रूप, संभवता, एक अन्य तत्व अर्थ जीवन में ख्षरित होते समय उड़ जाय विक्रित करते हैं, किसी तत्व के परमाणूं को स्थिर रूप में ख्षरित होने में समय लगता है. एक अन्य उधारण है, एक परमाणूं संख्यावाले हाइड्रोजन में एक, दो या तीन न्यूट्रोन हो सकते हैं. टॉम्सन का परमाणूं मॉडल जे जे टॉम्सन ने प्रस्तावित किया, कि परमाणूं धनावेशित पदार्थ का एक ठोस गोला है, और रणावेशित कर्ण, इलेक्ट्रोन उसमें तर्बूस के बीजों की भाती धसे हुए होते हैं. तर्बूस के खाने योगे लाल भाग की तुलना परमाणूं के धनावेश से की गई. टॉम्सन ने प्रस्तावित किया, कि परमाणूं धनावेश वाले गोले के रूप में होता है, इलेक्ट्रोन उस गोले में धसे रहते हैं. मोटे तौर पर परमाणूं विद्यूतिय रूप से उदासीन होता है, क्योंकि परिमाणूं में धनात्मक एवं रनात्मक आवेश समान होते हैं. हालाकि टॉम्सन की ये व्याख्या कि परमाणूं विद्युतिय रूप से उदास्थीन होता है अन्निव वग्यानिकों द्वारा गलत सिध्ध कर दी गई रदर फोर्ड का प्राकिर्लन प्रयोग आर्नेस्ट रदर फोर्ड ने एक प्रयोग किया जिसमें प्लेटिनम एवं सोने जैसी धात्वों की पतली पन्नी के माध्यम से आवेशित करणों की बहचार की गई प्रयोग में लाए गए आवेशित करण ए यानी अलफा थे और उनका द्रवेमान हाइड्रोजन के परमाणों की तुलना में चार गुना तथा धनावेश इलेक्ट्रोन पर आवेश के परिमाण का दो गुना था धातू की पतली पन्नी में परमाणों की कुछी पर्तों के होनी की अपेक्षा की गई थी पन्नी पर विक्षेपित आवेशित करणों की गती पर रणावेश वा धनावेश के विभाचन के विभिन प्रकारों तथा परमाणों के द्रवेमान का प्रभाव पढ़ने की भी अ पेक्षा की गई थी। टॉम्सन के पर्माणों मॉडल के आधार पर ये पाया गया कि धातों की पन्नी से गुजरते हुए आवेशितकन एक छोटे कोण पर मुड़ जाते थे। पर्माणों की भीतर का अधिकांश भाग खोकला या रिक्थ होता है जो की आवो पर्माणों कड़ों को हटे बिना सीधे जाने देता है। पर्माणों के आयतन की तुलना में नाभिक द्वारा घेरा गया आयतन बहुत ही कम होता है क्यूंकि बहुत ही कम पर्माणों कर्ण अपिक्षाक्रित बढ़े कोण पर प्रतिरुद्ध होते हैं। रदर फोर्ड का पर्माणों मौडल अपने प्रयोगों के आधार पर रदर फोर्ड ने पर्माणों का नाभिक की ये मौडल प्रस्तुत किया। उनके मौडल के अनुसार पर्माणों एक धनावेशित के इनरक नाभिक पर आधारित होता है। नाभिक से एक निश्चित दूरी पर इलेक्टरौन उसी प्रकार परिक्रिमा करते हैं जैसे उपग्रह सूरे की परिक्रिमा करते हैं। इसलिए इस मौडल को पर्माणों का उपग्रह ये मौडल भी कहा जाता है। कक्षों में इलेक्टरौनों की संख्या नाभिक में उपस्तित धनावेशों यानि प्रोटौनों की संख्या के बराबर होती है। इसलिए पर्माणों विद्धुतिय रूप से उदासीन होता है। पर्माणों के आयतन की तुल्ना में नाभिक का आयतन नगर्ने होता है। उधारनार्थ यदि हम परमाणों की परिथी को एक किलोमीटर मानें, तो नाभिक का आकार परमाणों के कोर केंदरक में उपस्थित क्रिक्ट गेंद के बराबर होगा। इस प्रकार परमाणों में अधिकांश स्थान रिक्त होता है। रदर फोट के नाभिकिये पर्माणू मॉडल की कमिया रदर फोट के मॉडल में ये कमी है कि चूबकि नाभिक वा एलेक्टरौन विद्धत-स्थैतिक आकर्शन बल के दोारा साध-साथ रहते हैं इससे नाभिक वा एलेक्टरौनों का आपस में टकराव हो सकता है परमाणू में यह नहीं होता इसके लिए रदर फोर्ड ने यह व्याख्या दी कि नाभिक के चारों और इलेक्ट्रॉन सरपिल पथ में चक्रित होते हैं यह भी संतोष जनक नहीं है क्योंकि सरपिल पथ में गती करने से इलेक्ट्रॉनों की उर्चा समाब्द हो जाती है और आखिरकार वे नाभिक में गिर जाते हैं किन्तु परमाणू स्थिर होते हैं बोर का परमाणू मौडल नील्स बोर 1913 ने रदर फोर्ड के मौडल की कम्यों को दूर करते हुए परमाणू सनचना का एक परिश्कृत मौडल प्रस्तावित किया जो की आधूनिक परमाणू सिध्धान्द की और पहला कदम है इस सिध्धान्द की आवधारणाएं निमनलिखित हैं इलेक्ट्रोन नाभी के चारों ओर केवल कुछ निश्चित कक्षाओं में ही चकरण कर सकते हैं जिन्हें विविक्त कक्षाएं कहते हैं इन में से प्रतेक स्थिर कक्षा में निश्चित उर्जा होती है अताहा उन्हें उर्जाइस्तर, उर्जा कवच, अथवा स्थावर अवस्था कहते हैं चुकि इलेक्ट्रोन एक निश्चित कक्षा में रहता है अताहा उसकी उर्जा लंबे समय तक बनी रहती है भिन्न भिन्न कक्षों के इलेक्ट्रोनों की उर्जा भिन्न भिन्न होती है. जब इलेक्ट्रोन निम्न उर्जास्तर से उच्च उर्जास्तर में जाते हैं, तो कुछ उर्जास्तर में जाते हैं, तो कुछ उर्जास्तर उच्च उर्जास्तर में जाते हैं, तो कुछ उर्जा अफ्शोशित या उत्सर्जित उर्जा जहां H प्लैक का इस्थरांख है तथा V अफ्शोशित या उत्सर्जित विक्रण की बारम बारता है. इलेक्ट्रॉनों का विभिन कक्षों में वित्रण बोर तथा बरी ने इलेक्ट्रॉनों के परमाणों की विभिन कक्षाओं में वित्रण के बारे में बताया. किसी कक्ष में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संखिया एक सूत्र दो एन दो द्वारा निकाली जाती है. इसमें एन कार्थ कक्ष की संखिया है. वाहतम कक्ष में रखे जा सकने वाले इलेक्ट्रोनों की अधिक तमसंखिया आठ है तथा उपांतिम कक्ष में 18 से अधिक इलेक्ट्रोन नहीं आ सकते किसी तत्व की संयोजन क्षमता को संयोजकता कहते हैं अर्थात किसी पर्माणों के अन्य तत्वों के पर्माणों के साथ एक निश्चित संख्या में रासाइनिक एकी करण की ख्षमता तत्वों के पर्माणों की संयोजन ख्षमता जैसे की व्याख्या की गई है वाहतम कक्ष के अश्टक को पून रूप से भरने का प्रयास है में क्रमशा तीन वा चार इलेक्ट्रॉन होते हैं। चुंकि वाहतम कक्ष में फ्लोरीन के साथ इलेक्ट्रॉन होते हैं, अताहा अश्टक बनाने के लिए एक इलेक्ट्रॉन को घटा दिया जाता है। अताहा फ्लोरीन की संयोजक्ता एक है। पर्माणू संख्या द्रवेमान संख्या प्रोटानों वँ इलेक्ट्रानों की संख्या के योग को किसी तत्व की द्रवेमान संख्या कहते हैं. माना किसी तत्व की पर्माणू संख्या Z तथा द्रवेमान संख्या A है तो पर्माणू में प्रोटानों की संख्या बराबर Z होगी पर्माणू में इलेक्ट्रोनों की संख्या बराबर Z होगी पर्माणू में न्यूट्रोनों की संख्या बराबर A रिन Z होगी हाइडोजन वा आक्सीजन के परमाणूं की संदचना हाइडोजन परमाणूं प्रोटॉनों की संखिया P बराबर Z बराबर 1 एलेक्टॉनों की संखिया E बराबर Z बराबर 1 न्यूटॉनों की संखिया N बराबर A रिन Z बराबर 1 रिन 1 बराबर 0 अता हाइड्रोजन के नाभिक में केवल एक प्रोटॉन होता है, प्रथमकक्ष में एक इलेक्टॉन होता है आक्सीजन परमानू परमानू संख्या Z बराबर 8, द्रविमान संख्या A बराबर 16, प्रोटॉनों की संख्या P बराबर 8, एलेक्ट्रोनों की संख्या E बराबर 8, न्यूट्रोनों की संख्या N बराबर A रिन Z बराबर 16 रिन 8 बराबर 8 समस्थानिक डाल्टन ने अपने सिध्धान्त में कहा था कि एकी ही तत्व के पर्मानूं आकार, अमाप तथा सनचना के द्रिष्टिकोंड से समरूप होते हैं। वग्यानिकों ने डाल्टन के इस विश्लेशन में विश्वास व्यक्त किया, लेकिन बात में इसे आमान ने कर दिया गया। द्रवेमान संख्या भिन्न हो सकती है। किसी तत्व के ऐसे पर्माणूं समस्थानी कहलाते हैं। A की ही तत्व के पर्माणूं की पर्माणू संख्या यानि Z समान होती है, किन्तु दरवेमान संख्या अथवा आंशिक पर्माणू दरवेमान यानि A भिन्न होता है. दूसरे शब्दों में न्यूट्रोनों की संख्या के मामले में समस्थानिक परस पर भिन्न होते हैं लगभग सभी तत्वों में समस्थानिक होते हैं हाइडोजन के समस्थानिक हाइडोजन के समस्थानिक तीन होते हैं प्रोटियम यानि H, डियूटीरियम यानि D, ट्राइटियम यानि T. संभारिक अलग-अलग तत्वों के परमाणूओं में जब परमाणू संखिया भिन्न, किंदू, द्रविमान संखिया समान हो, तो उन परमाणूओं को संभारिक कहते हैं. उधारनार्थ, केल्शियम वा और्गन में भिन्न इलेक्ट्रों संखिया तत्था भिन्न परमाणूं संखिया होती है, किंदू, उनकी द्रविमान संखिया समान अर्थाद 40 होती है, इसलिए उन्हें संभारिक कहते हैं. क्या आप जानते हैं? 1911 में आननेस्ट रदरफोर्ड ने खोज की कि परमाणूं का अधिकांश द्रविमान नाभिक में स्थित होता है, जिसमें प्रोटॉन तथा न्यूट्रों भी होते हैं. इलेक्ट्रॉनों की तुल्ना में प्रोटॉनों का द्रविमान 1836 गुना होता है, उनके विप्रीत आवेश परिमाण में ठीक बराबर होते हैं. इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों और छोटा कक्ष नहीं बना सकता, क्योंकि हीसन बर्ग के अनिश्चित्ता सिध्धांद के अनुसार इलेक्ट्रॉन की तरंग जैसी प्रकृती उसे छोटे क्षित्र में सीमित होने से रूखती है। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं। जेजे टॉम्सन ने प्रस्तावित किया कि परमाणू धनावेशित पदार्थ का एक्ठोज कोला है और रणावेशित कर्ण इलेक्ट्रोन उसमें तर्बूस के बीजों की भाती धसे हुए होते हैं। रदाव फोर्ड के अलफा कड़ों के प्राकीरलन प्रयोग ने परमाणू केंद्रक की खोच का मार्ग प्रश्चस्त किया। रदा फोर्ड ने प्रस्तावित किया कि जिस प्रकार उपग्रह सूरी की कक्षा में खुमते हैं, उसी प्रकार इलेक्ट्रोन केंद्रक के चारों ओर खुमते हैं, इसलिए इस मॉडल को परमाणू का उपग्रहिये मॉडल भी कहते हैं बोर ने प्रस्तावित किया कि इलेक्ट्रोन विभिन कक्षाओं में विभिन उजैस्तरों पर वित्रित होते हैं। किसी तत्व की पर्माणू संख्या पर्माणू के नाभिक में विद्यमान प्रोटॉनों की संख्या होती है। समान पर्माणू संख्या यानि Z किन्तु भिन द्रवेमान संख्या यानि A आंशिक पर्माणू द्रवेमान वाले एक इही तत्व यानि कुछ तत्वों के पर्माणू को समस्थानिक कहते हैं। भिन्न पर्मानु संख्या किन्तु समान द्रविमान संख्या वाले विभिन तत्वों के पर्मानु को संभारिक कहते हैं.